Guru Gita का इस सूत्र कहता है, अजो अहम अजरो अहम च अनादि निधना स्वयं अविकारश्चिदानंद अणीयान महतो महान। अहम शब्द के द्वारा वर्णित ये गुरु जन्म रहित, अमर, अजर और मृत्यु रहित है। ये विकार रहित, चिदानंद, अणु से भी सूक्ष्म और महान से भी विराट है। अहम शब्द से परिभाषित अहम, ये अहम क्या है? अगर उसको हम बहुत ठीक ठीक अनुवादित करें, हमारा होना, I am, तो जो ये हमारा होना है वस्तुतः यही गुरु है। State of presence, pure presence, विशुद्ध उपस्थिति। अब ये जो उपस्थिति है, प्रेजेंस है, अहम, I am, सूत्र कहता है अजर अमर मृत्यु रहित, जन्म रहित है, विकार रहित है, अणु से भी सूक्ष्म और महान से भी विराट, क्योंकि ये मूल स्रोत का फैलाव है, मूल है। हम संसार में हर बात पर बहस कर सकते हैं, ईश्वर है नहीं है, आत्मा है नहीं है, ये है वो है, ये नहीं है वो नहीं है, बहुत सारी बातों पर बहस हो सकती है, लेकिन होने पर the sense of I am, अहम, हमारा होना, उस पर तो कोई बहस नहीं हो सकती। वो है, वो है तभी पक्ष भी है, वो है तभी विपक्ष भी है। ये जो होने का भाव है, इस पर ही हमको अपने ध्यान को ले जाना होता है। एक खोजी को जब सत्य की यात्रा में आगे बढ़ना होता है तो उसको सारी धारणाओं, विश्वासों, मान्यताओं को हटाकर ये जो होने का विशुद्ध भाव है, इसको धीरे-धीरे समझना होता है, डूबना होता है इसमें, इसको पकड़ना होता है, क्योंकि चूक चूक जाता है, बार बार मिस हो जाता है, क्योंकि हम इसके ऊपर अपनी छवियां आरोपित करते हैं, अपने धारणाएं आरोपित करते हैं और अपने होने को हम कुछ होना बना देते हैं। वो मान्यताओं का जगत है। और जो हमारी इमेज होगी, छवि होगी, वो भी आएगी और जाएगी, हमारा शरीर भी आएगा और जाएगा, वो अजर अमर नहीं हो सकता। अजर अमर है वो विशुद्ध उपस्थिति, प्योर प्रेजेंस।
सूत्र कहता है कि गुरु वही है। गुरु की उपस्थिति में भी हमको उसी अपने होने की अनुभूति होती है। जिस शरीर मन के माध्यम से वो गुरु तत्व, गुरु सत्ता प्रकट हुई होती है, उसमें भी यही बात गूंज रही होती है, इसी बात की प्रतिध्वनि होती है होने की, जिसका कोई रंग नहीं है, रूप नहीं है, गुणातीत रूपातीत, जो सूत्र पहले कह आया है, तो वो गुणातीत रूपातीत ये प्रेजेंस है, कुछ कह नहीं सकते इसके बारे में ये क्या है। और जो प्रेजेंस गुरु की उपस्थिति में है वही प्रेजेंस हमारी है, वो साम्यता है। शरीर भिन्न हो सकते हैं, मन भिन्न हो सकते हैं, बहुत सारी भिन्नताएं हो सकती हैं, लेकिन वो जो उपस्थिति है, सेंस ऑफ I am है, होना है, वो जो किसी Buddha के माध्यम से घट रहा है, जो हमारे माध्यम से, वो एक है। तो हम जब उस उपस्थिति में प्रवेश करते हैं तो हम वस्तुतः स्रोत में प्रवेश कर जाते हैं, हम उस एकत्व में, उस यूनिटी कॉन्शियसनेस में, उस ऐक्य चेतना में प्रवेश कर जाते हैं। और यही गुरु की विशेषता भी है, सार्थकता भी है।